हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक और दूसरा चैनल है FREE Stock Market Classes करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड नो डाउट हमारा जितने भी वीडियोस यहाँ पे रहते तो उसकी जो शुरुआत होती है वो डेफिनेटली Adani ग्रुप से रिलेटेड ही कोई ना कोई खबर आती है, उसी से रिलेटेड होती है। एंड यूजुअली एंड भी अगर हम लोग यहाँ पे दिन का बात करें तो Adani से ही रिलेटेड कोई ना कोई खबर आती है, उसी से रिलेटेड होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अभी शेयर मार्केट से रिलेटेड ये सबसे मेन मुद्दा यहाँ पे बन चुका है। इनफैक्ट जैसे मैंने कहा था कि मार्केट का भी डायरेक्शन Adani ग्रुप से रिलेटेड क्या खबर यहाँ पे सामने निकल कर आती है उससे रिलेटेड भी हम लोग को तय होते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगा, राइट। फिलहाल तो अनसर्टेनिटी बनी हुई है तो इसलिए प्रॉपर डायरेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है, बट जैसे ही धीमे धीमे करके पिक्चर क्लियर हो जाएगी सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो Adani ग्रुप वैसे भी हम लोग को फोकस में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आज के दिन तो अच्छी खासी पिटाई भी देखने को मिल रही है वापस, इसके ऊपर हम लोग अलग से वीडियो में यहाँ पे बात करेंगे। अभी हम लोग बात करने वाले हैं आज के दिन की, अगर स्पेसिफिकली अगर न्यूज़ की बात करें Adani ग्रुप से रिलेटेड, तो दोस्तों वो न्यूज़ अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे आ चुके हैं, माइट भी आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ी भी होगी कि Adani Wilmar, Adani ग्रुप की कंपनी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो उनका हिमाचल प्रदेश में आ, हम लोगों को यहाँ पे प्लांट भी देखने को मिल रहा है, फैक्ट्रीज देखने को यहाँ पे मिल जाती है, राइट, फैसिलिटीज़ भी देखने को मिल जाती है। वहाँ पे Tax Department अथॉरिटीज़ की हम लोग को RAID पड़ती हुई देखने को यहाँ पे मिली है। सो ये खबरें हम लोग को फिलहाल तो आते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। मैं आपको और भी अलग-अलग वेबसाइट से ये सारी चीज़ों को कंफर्म करवाना चाहूँगा। अभी टैक्स अथॉरिटीज़ भी बहुत सारे हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, इनकम टैक्स भी रहते हैं, GST भी रहते हैं। सो आप चेक कर सकते हैं दूसरे वेबसाइट के ऊपर। इंडियन एक्सप्रेस की अगर हम लोग बात करें, वहाँ पे बताया जा रहा है कि Adani Wilmar inspected over allegation, allegation मतलब आरोप है उनके ऊपर ऑफ GST वायलेशन, कि GST मतलब टैक्स ही रहता है कि उन्होंने शायद से टैक्स यहाँ पे भरा नहीं होगा, और टैक्स इवेशन से रिलेटेड यहाँ पे इनके ऊपर आरोप है। इसी के चलते हिमाचल प्रदेश में उनकी जो फैसिलिटी है वहाँ पे फिलहाल हम लोग को इंस्पेक्शन RAID फिलहाल तो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। Then अगर हम लोग और थोड़ा सा इसी चीज़ को एग्जामिन करने की कोशिश करें कि और क्या-क्या खबरें सामने आ रही है, तो इतना तो पक्का पता चल रहा है कि Adani Wilmar ये कंपनी का नाम तो पक्का हो चुका है एंड हिमाचल प्रदेश में ही हम लोग ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं टैक्स इरेगुलरिटीज़ की बात सामने आ रही है एंड स्टेट एक्साइज, then उसी के साथ साथ टैक्सेशन डिपार्टमेंट, यहाँ पे उनके जो वेयर हाउसेस है किसका, Adani Wilmar का हिमाचल में, वहाँ पे RAID करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ऐसी बहुत सारी खबरें हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, ये खबर अभी हम लोगों को पता चल चुकी है कि यस, Adani Wilmar की जगह पे हम लोग को टैक्स ऑफिशियल्स यहाँ पे इंस्पेक्ट करते हुए देखने को मिल रहे हैं, स्क्रूटनी करते हुए, स्क्रूटनी मतलब छानबीन करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो आरोप क्या है, आरोप वही है टैक्स इवेशन का। इवेशन मतलब चोरी, टैक्स यहाँ पे भरा नहीं है, इससे रिलेटेड इंस्पेक्शन यहाँ पे चल रहा है, ये बातें फिलहाल तो देखने को मिल रही है। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट खबर की अगर हम लोग बात करें, खबर तो नहीं बोलना चाहिए, डेट, डेटा की बात करें तो आप देख सकते हैं the state of Himachal Pradesh is govern by opposition party. So दोस्तों ये भी एक पॉइंट हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि हमारा चैनल से कोई बीजेपी वर्सेस कांग्रेस से कोई संबंध यहाँ पे नहीं है, बट जो चीज़ें यहाँ पे चल रही है as a stock market player, तो इसमें हम लोग को एक बहुत बड़ा हिडन चीज़ भी यहाँ पे समझ में इजीली यहाँ पे आ जाती है, जिसको आप चाहो तो गोल्डन पॉइंट भी बोल सकते हो। कौन सा गोल्डन पॉइंट? यस दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो स्टेट है हिमाचल प्रदेश, ये अपोजिशन पार्टी के मतलब, अ, वहाँ पे उनका रोल देखने को मिल रहा है एंड वहाँ पे हम लोग को Adani will-, Wilmar के ऊपर फिलहाल तो रेड पड़ते हुए देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली इसका इनडायरेक्टली अर्थ ये भी होता है कि अभी जितने भी अपोजिशन पार्टी है जहाँ पे हम लोग को पावर में देखने को मिल रही है, राइट, आप चाहो तो ऐसा बोल सकते हो ना कि वहाँ पे अगर अदानी ग्रुप से रिलेटेड कोई भी अगर आप लोगों को वेयर हाउसेस, फैक्ट्रीज, ऑफिसेस देखने को मिल रही है, तो शायद से यहाँ पे वो क्या कर सकते हैं, अपने पावर का इस्तेमाल करके अदानी ग्रुप के ऊपर रेड करवा सकते हैं, इंस्पेक्शन करवा सकते हैं, क्योंकि इसकी शुरुआत तो अभी हम लोग को फिलहाल हिमाचल प्रदेश से तो होती हुई देखने को यहाँ पे मिली है। ये एक मतलब आप एक अनुमान यहाँ पे लगा सकते हो, और ऐसा क्यों ना हो, जैसे मैंने कल के वीडियो में भी आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि ये जो मुद्दा हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये एक ऐसा मुद्दा है कि 2024 का जो इलेक्शन है उसमें भी बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर यहाँ पे क्रिएट यहाँ पे करवा सकता है। एंड इसीलिए मतलब बोलते हैं ना, जितना कुछ हो सके माहौल जिस तरीके से बनाने से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पे लगती है, वो पूरी तरीके से कोशिश यहाँ पे अपोजिशन पार्टी तो यहाँ पे करेगी ही करेगी, क्योंकि उनको एक सॉलिड मुद्दा यहाँ पे मिल चुका है। सो जैसे मैंने कहा, ये तो जस्ट शुरुआत हुई है, आगे आगे हम लोगों को और भी बहुत सारी चीज़ें भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो डेफिनेटली इसके चलते अदानी ग्रुप की जो कंपनी है, अ, Adani Wilmar, वो अभी फिलहाल हम लोग को फोकस में रहती हुई देखने को मिली है। ये तो हो गई एक साइड की बातें, जो कि इतना पता चल रहा है कि उनके वेयर हाउसेस के ऊपर टैक्स ऑफिशियल्स जाते हुए देखने को मिले हैं। सो Adani Wilmar ने इससे रिलेटेड क्या बातें सामने रखी है वो मैं आपके सामने भी यहाँ पे रखना चाहूँगा। सो Adani Wilmar की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं, देखिए Adani Wilmar ने जो उनके ऊपर रेड हुई है हिमाचल वेयर हाउस में, उससे रिलेटेड कुछ बातें बोली है। Point number one, no irregularities found in a operation and उसी के साथ साथ डीलिंग्स। सो ये Adani Wilmar का ये बात उन्होंने सामने रखी कि ठीक है यहाँ पे लोग आए थे, ये तो बात सच है, बट कोई भी गड़बड़ी यहाँ पे पाई नहीं गई है हमारे ऑपरेशंस में, डीलिंग्स में। ये बातें Adani Wilmar में अपने बचाव में यहाँ पे सबके सामने यहाँ पे रखी है। एक्सचेंज के ऊपर भी ये सारी चीज़ें फाइल होते हुए देखने को मिली है। प्लस उसी के साथ साथ Adani Wilmar ने एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट सबके सामने रखने की कोशिश की है, जैसे कि ये जो अभी चीज़ें होती हुई देखने को मिल रही है इसको रेड ना बोल दीजिए। उन्होंने कहा है कि ये एक रूटीन इंस्पेक्शन था, जितने भी ये ऑफिशियल्स यहाँ पे आए थे, रेड नहीं बोलना चाहिए, बार बार बताया routine inspection, no raid by authorities at Himachal warehouse. तो ये भी पॉइंट Adani Wilmar ने सबके सामने यहाँ पे रखा हुआ है। सो ये सारी चीज़ें फिलहाल तो हम लोग को अभी लेटेस्ट खबर की अगर हम लोग बात करें अदानी ग्रुप से रिलेटेड, तो ये खबरें फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अभी तक की अगर हम लोग बात करें रेड जैसी चीज़ें या फिर, अ, टैक्स इवेशन जैसे आरोप लगना, एलिगेशन होना, ये सारी चीज़ें नेगेटिव पॉइंट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले हैं। तो जैसे मैंने आप लोगों को कहा, मेरा पॉइंट आप लोगों को जितने भी खबरें बाजार में चल रही है वो सामने रखने से रिलेटेड है। तो नेगेटिव पॉइंट्स Adani Wilmar से रिलेटेड फिलहाल क्या चल रहा है वो तो मैंने आपके सामने रख दिया। प्लस उसी के साथ साथ अभी पॉजिटिव पॉइंट भी क्या है तो वो भी मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। जैसे कि अलग अलग टाइप के रेटिंग एजेंसीज देखने को मिल जाती है, बड़े बड़े ऑफिशियल्स देखने को मिल जाते हैं, उन्हीं में से एक ने Adani Wilmar की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो कल हम लोग को देखने को मिले थे, उसके बाद उन्होंने ये कहा कि Adani Wilmar का शेयर प्राइस आने वाले समय में 680 तक जा सकता है, 62% की पोटेंशियल अपसाइड उनको नज़र यहाँ पे आती है। सो ये कौन बता रहा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, नोमास प्राइस टारगेट, ये सारी चीज़ें हम लोग को प्रेडिक्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये एक पॉइंट भी आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे पता होना चाहिए, जो कि मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखा है। सो डेफिनेटली दोस्तों, जैसे मैंने कहा, इसके चलते अभी Adani Wilmar हर किसी के यहाँ पे रडार के ऊपर रहेगा। अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि हर कोई यही सोचेगा, सर क्या फिर गड़बड़ हुई है या नहीं हुई है। सो दोस्तों, इस सवाल का जवाब हम लोग को अथॉरिटी से देते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि अगर हम लोग बात करें जो भी चीज़ हुई है, जैसे कि कहा कि रेगुलर इंस्पेक्शन है या फिर कोई बोलेगा RAID है, बट जो डॉक्यूमेंट्स वो लेकर चले गए हैं, तो इसके बाद अगर हम लोग देखा गया तो ऑब्वियसली कंपनी खुद को डिफेंड करने की कोशिश करेगी एंड जो अपोजिशन है आरोप लगाने की कोशिश करेंगे। सो अल्टीमेटली जो फाइनल इसका जो आउटकम रहता है दोस्तों, जो Tax Department अथॉरिटीज़ है, राइट, उनके जो ऑफिशियल्स इससे रिलेटेड जो छानबीन करेंगे, वो डॉक्यूमेंट्स को स्क्रूटिनाइज करेंगे, उसके बाद आउटकम क्या निकल कर आता है वो यहाँ पे इससे रिलेटेड बातों को सामने रखेंगे, तब जाके वो पिक्चर क्लियर यहाँ पे हो जाएगी। तो उसके पहले यहाँ पे कोई भी कुछ कह नहीं सकता। एंड जैसे कि अगर आप ये भी पूछोगे सर कितना टाइम लगेगा, तो यहाँ पे इंस्पेक्शन, इन्वेस्टिगेशन, इसका कोई भी फिक्स टाइम नहीं होता है। कभी-कभी कुछ चंद दिनों में हो जाता है, कभी-कभी महीने भी लग जाते हैं, एंड कभी-कभी हम लोगों ने देखा भी है कि सालों साल भी यहाँ पे लग जाते हैं। सो डेफिनेटली इंस्पेक्शन का कोई टाइम लिमिट यहाँ पे नहीं होता है। बट इसके चलते Adani Wilmar में जो अभी हम लोग को आज के दिन, चाहे आप RAID बोलो या फिर रे-, रेगुलर चेकअप बोलो, रूटीन चेकअप बोलो, इससे रिलेटेड इंस्पेक्शन बोलो, तो उसका आउटकम क्या निकल कर आता है, अभी इससे रिलेटेड हर किसी का फोकस यहाँ पे रहने वाला है। एंड जो भी खबर आएगी इसके रिलेटेड Adani Wilmar में हम लोग को वो हलचलें देखने को भी यहाँ पे मिल सकती है। सो आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो ये खबर हम लोग को सबसे ज़्यादा फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग जाते आते एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो जैसे कि, अ, यहाँ पे टारगेट सर बताया जा रहे हैं कि 680 यहाँ से 62% यहाँ पे भाग सकता है। सो सर Adani Wilmar अगर देखा गया तो एक अच्छी कंपनी है कि नहीं, तो दोस्तों मैं आपको ओपनली कहना चाहूँगा, देखिए Adani Wilmar एंड उसी के साथ साथ Adani पोर्ट भी आप लोगों ने देखा होगा, ये Adani के बहुत अच्छे कंपनीज है। बट प्रॉब्लम एक हुआ है, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि जो बाकी की कंपनीज देखने को मिल जाती है, जैसे कि गैस है, टोटल गैस की बात करें, ग्रीन की अगर हम लोग बात करें, ट्रांसमिशन की बात करें, राइट, ये कुछ ऐसी कंपनीज है ना दोस्तों, वहाँ पे हम लोग को बहुत ज़्यादा इश्यूज देखने को मिल रहे हैं। इश्यूज मतलब क्या कि उनका बिजनेस इतना बड़ा नहीं है जिसके चलते वो शेयर प्राइस इतने रॉकेट की तरह यहाँ पे भागे थे, ठीक है। एंड ये जो कंपनीज है, विलमार की बात करें, पोर्ट की, पोर्ट तो एकदम ज़बरदस्त बिजनेस है, बट मैंने आपको एक बात बताई है, इसके चलते क्या आप Adani के शेयर्स को खरीदने के लिए जाओगे तो एक प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि Adani के जितने भी शेयर्स है, यस, ये सात के साथ बोलो, दस शेयर्स बोलो, ये अभी चेन के साथ जुड़े हुए हैं।
सबके सब, मतलब यहाँ पे देखा गया ना तो ये पोर्ट है, बहुत ही जेन्युइन कंपनी है। विलमार अगर देखा गया तो ये भी इनकी अच्छी कंपनी है, बट अगर इन कंपनी से रिलेटेड कोई नेगेटिव खबर आती है, इससे रिलेटेड कोई गड़बड़ी पाई जाती है, तो ये इन अच्छे कंपनीज की भी बैंड बजाएंगे। तो ये बात हमेशा याद रखना। जब एंटायर ग्रुप की अगर हम लोग बात करते हैं, अगर आप इसके पहले भी जितने भी इस प्रकार की इरेगुलरिटीज़ हम लोग को किसी ग्रुप में देखने को मिली है, उन ग्रुप में भी कुछ अच्छे अच्छे कंपनीज देखने को मिलते थे, बट यस बाकी एंटायर चीज़ों के ऊपर प्रॉब्लम यहाँ पे आ गई तो वो अच्छे कंपनीज की भी धज्जियाँ उड़ जाती हैं, राइट। सो ये भी चीज़ आप लोगों ने ज़रूर दिमाग में यहाँ पे रखना चाहिए। उसके बाद आपको जो सही डिसीजन लगता है आप वो यहाँ पे ले सकते हो। सो फिलहाल आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, वैसे तो RAID की बात करें तो हम लोग को कल लेट नाइट ही ये खबर फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही थी, बट उससे रिलेटेड प्रॉपर ना कोई कंफर्मेशन था, ना तो कंपनी का से कोई यहाँ पे बयान आया था। सो आज के दिन हम लोग को ये पता चला है कि ऑफिशियल्स यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स लेकर यहाँ पे गए हैं। अभी देख लेते क्या इंस्पेक्ट वो यहाँ पे करते हैं, क्या चीज़ों को चेक करते हैं एंड इससे रिलेटेड क्या आउटकम यहाँ पे निकल कर आता है। सो इतना तो पता चल रहा है कि अभी ये मुद्दा हम लोग को पॉलिटिकली भी साफ साफ देखने को मिल रहा है। सो आने वाले समय में मतलब हमें और भी बड़ी बड़ी चीज़ें यहाँ पे बाजार में देखने को यहाँ पे मिलने वाली है एंड इसके चलते भयंकर अनसर्टेनिटीज़ इन ग्रुप के शेयर्स में यहाँ पे रहने वाली है। सो ये एक फैक्टर आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए निवेश करने से पहले या फिर ट्रेडिंग करने से पहले। सो आशा करता हूँ ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो यहाँ पे लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।